हेलो दोस्तों, मैं Dr Santosh Kumar, मैं प्रोफेसर ऑफ यूरोलॉजी हूँ एक प्रीमियर इंस्टीट्यूट PGI Chandigarh में। तो prostate cancer, bladder cancer, kidney cancer और अन्य तरह के यूरोलॉजिकल सर्जरी मेरा एरिया है। और bladder cancer बहुत ही कॉमन हो रही है, खासकर पंजाब, हरियाणा, राजस्थान और हिमाचल के क्षेत्रों में, या एक तरह से कहें तो पूरे भारतवर्ष में। ये bladder cancer का इंसिडेंस इतना ज़्यादा बढ़ने का कारण भी है क्योंकि केमिकल्स का एक्सपोजर मल्टीपल टाइम्स इंक्रीज हो गया है। चाहे वो खेतों में इंसेक्टिसाइड डाले आप, या पेस्टिसाइड्स डाले, या केमिकल इंजरी, केमिकल इन्वायरमेंट में जो केमिकल पोल्यूटेंट हो रहे हैं, इतने बड़े पॉपुलेशन में यूज करने वाले केमिकल्स जो की मात्रा इतनी ज़्यादा बढ़ गई है कि bladder cancer बहुत ही कॉमन हो रहा है। और ये कैंसर यदि सुपरफिशियल है तो ठीक है, यदि डीप है तो ये कैंसर बहुत ही फैटल है, ये हाई ग्रेड कैंसर है तो बहुत ही फैटल है। तो मैं डिस्कस करने जा रहा हूँ bladder cancer. Bladder मतलब पेशाब के थैले का कैंसर, जिसमें पेशाब स्टोर होती है, किडनी में पेशाब बनती है और किडनी की नली के द्वारा पेशाब के थैले में आती है जो इस रीजन में होती है। और आपको ये भी पता होगा कि one of the legend actor Vinod Khanna, one of the most handsome, most smart actor of our film industry, died due to bladder cancer. In spite of having all facilities, Mr. Vinod Khanna was also ex-MP also died due to bladder cancer. So you can see such a smart people, healthy people can die due to bladder cancer in spite of having all facilities. तो मैं डिस्कस करने जा रहा हूँ bladder cancer क्यों होता है, bladder cancer के सिम्टम्स कैसे हैं और इसका बचाव कैसे कर सकते हैं, और bladder cancer यदि अर्ली है तो क्या करना है, bladder cancer यदि एडवांस है मतलब डीप तक चली गई है, उसकी कैंसर की गांठ, कैंसर की जड़ जो डीप चली गई है, पूरे bladder में चली गई है डीप तक मसल में, तो हम क्या कर सकते हैं। bladder cancer के सिम्टम्स होते हैं, कोई भी किसी भी पुरुष को खासकर एल्डरली पुरुष और महिलाओं को पेशाब में खून आता है तो यूरोलॉजिस्ट से कंसर्न ज़रूर करें, क्योंकि पेशाब में खून आना कैंसर भी हो सकता है। इसके अन्य साधारण कारण भी हो सकते हैं, लेकिन एक बार पेशाब में खून आया, एक बार यूरिन में ब्लड आया तो यू मस्ट गेट इन्वेस्टिगेटेड, आप यूरोलॉजिस्ट से ज़रूर कंसल्ट करें। तो पेशाब के थैले का कैंसर या urinary bladder का कैंसर के रीजन जैसे मैंने बताया बहुत सारे केमिकल्स हैं, जैसे smoking one of the major reason है, इंसेक्टिसाइड, पेस्टिसाइड्स, कोई भी डीजल पेट्रोलियम इंडस्ट्री में या डाई पेंट इंडस्ट्री में जो भी काम करते हैं, ऑयल रिफाइनरी ये सब में काम करते हैं, या कोल तार इंडस्ट्री अलकतरा जिसे कहते हैं जो रोड बनाने में काम में आता है, ये सारे इंडस्ट्री में काम करने वाले को एक्सपोजर होता रहता है केमिकल से और कैंसर होने का चांस होता है। किसी भी तरह के टोबैको प्रोडक्ट, स्मोकिंग, च्यूइंग जो भी करते हैं उससे bladder cancer होने का चांस हो सकता है। इसके साथ इम्यूनोसप्रेस patient है या जीन में ट्यूमर सप्रेसर जीन है, कैंसर को ख़त्म करने वाले जीन होते हैं बॉडी में, उसमें म्यूटेशन हो गया हो या बॉडी में ऑन्कोजीन्स होते हैं वो एक्टिवेट हो गया हो, कैंसर कॉजिंग जीन्स एक्टिवेट हो गया हो, जो वायरल इन्फेक्शन या और भी किसी तरह के रिकरेंट इन्फेक्शन के कारण हो सकते हैं। Analgesic abuse, tryptophan metabolite and artificial sweetener, saccharin होते हैं जो आर्टिफिशियल मीठा मीठा करने में यूज होता है, तो ये सारे केमिकल्स भी कैंसर कर सकते हैं। जैसा हमने बताया ageing, genetic problem, DNA repair problem, growth factors और एजिंग, एल्डरली जैसे जैसे होते जाते हैं bladder cancer का चांस बढ़ता जाता है। Smoking, tumour cancer causing virus का इन्फेक्शन है और कार्सिनोजेंस, ये सारे बढ़ा सकते हैं। इवन रेडिएशन होता है कैंसर का ट्रीटमेंट में, रेडिएशन देते हैं, जैसे सर्विक्स का कैंसर महिलाओं में होता है या और भी कोई कैंसर होता है ओवेरियन कैंसर जिसमें रेडिएशन देते हैं, या रेडिएशन एक्सपोजर होता है रेडिएशन इंडस्ट्री में, रेडिएशन एक्सपोजर के कारण भी bladder cancer हो सकते हैं। जैसे हमने बताया aniline dye industry, naphthalene dye industry, ये सारे dye, petroleum, textile, painting industry, ये सारे इंडस्ट्री में केमिकल एक्सपोजर से bladder cancer होते हैं। जैसे स्किन में एक्सपोजर होगा या ओरल या इनहेलेशन में, ये सारे जाएगी ब्लड के थ्रू किडनी में फिल्टर होके bladder में आएगी। bladder स्टोर करता है, जब यूरिन को स्टोर करता है तो स्टोर केमिकल्स जो होते हैं bladder cancer करने में करने के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। जैसे हमने बताया, smoking one of the most common reason है bladder cancer का। कोई भी इन्फेक्शन होते हैं वो भी bladder cancer कर सकते हैं। और रेडिएशन इंडस्ट्री में रेडिएशन एक्सपोजर जो होंगे वो भी bladder cancer कर सकते हैं। तो ये सारे एजेंट हो गए कि जो bladder cancer कर सकते हैं, जिससे आप अपना बचाव कर सके जितना सावधानी पूर्वक वो अच्छा है, आपको bladder cancer से प्रिवेंट करेगा। इंसेक्टिसाइड्स कम यूज करें, मिनिमम यूज करें, नेचुरल चीज़ यूज करें, नीम जैसे चीज़ का उपयोग करें खेत खेतों में। और केमिकल्स जो इंसेक्टिसाइड पेस्टिसाइड है अननेसेसरी इन्वायरमेंट को पोल्यूशन ना करें, रेडिएशन एक्सपोजर ना हो, स्मोकिंग बिल्कुल छोड़े, ग्रीन वेजिटेबल फ्रूट्स विटामिन का सेवन करें, योगा एक्सरसाइज बहुत ही इम्पोर्टेंट है। सिम्टम्स क्या होते हैं? पेशाब के थैले का कैंसर में कभी भी किसी को बिना दर्द का पेशाब में ब्लड आता है, क्लॉट आता है, ये बहुत ही कॉमन सिम्टम्स है। एक बार ब्लड आने के बाद फिर ब्लड रुक जाती है, क्योंकि ब्लड बॉडी में ऐसा मैकेनिज्म है कि ब्लड को क्लॉट कर देता है, लेकिन अंदर ट्यूमर बढ़ती रहती है। इसलिए एक बार भी ब्लड आने पे एक अल्ट्रासाउंड या कोई यूरोलॉजिस्ट से कंसल्ट ज़रूर करना चाहिए। और इसके साथ अनसिम्टम्स हो सकते हैं अर्ली स्टेज में, जैसे बार बार पेशाब आना, पेशाब में जलन होना, इरिटेशन होते रहना, या पेशाब में कभी इन्फेक्शन भी हो सकता है, या जब ट्यूमर बढ़ता है तो पीठ में बैक में इन्वेड कर सकता है, किडनी की नली को ब्लॉक कर सकता है, किडनी फेलियर हो सकता है, बैक पेन हो सकता है, या ये bladder का कैंसर बोन में जाता है तो बोनी पेन भी हो सकता है, या एडवांस होके लिम्फ नोड में जाती है तो खून की नली को ब्लॉक कर देती है, पैरों में स्वेलिंग भी आ सकता है। तो इस तरह के कुछ सिम्टम्स होते हैं। इसके साथ जनरल सिम्टम्स होते हैं, जैसे भूख लगना कम हो सकता है, वज़न कम होना हो कम हो सकता है। ये सारे कॉमन सिम्टम्स जो है कुछ कैंसर, किसी भी कैंसर में हो सकते हैं। लेकिन bladder cancer का जो मुख्य सिम्टम्स है, पेशाब में खून आना, पेशाब में इरिटेशन होना, बार बार खून होना, पेशाब में जलन आना, ये सारे कॉमन सिम्टम्स है। तो जब ब्लड आते हैं तो उसको रूटीन एग्जाम, कभी पेशाब बाथरूम में गए, पेशाब में इस तरह ब्लड आ गया, इसका मतलब कि ये कोई कैंसर हो सकता है, bladder का कैंसर हो सकता है, किडनी का कैंसर हो सकता है, प्रोस्टेट का कैंसर हो सकता है। कभी-कभी साधारण चीज़ जैसे इन्फेक्शन या स्टोन में भी ब्लड आ सकता है, लेकिन कैंसर को रूल आउट करना बहुत ही ज़रूरी है। तो जैसे माइक्रोस्कोप में जब देखेंगे तो ब्लड सेल्स, खून के सेल्स यूरिन में आएंगे तो फर्दर टेस्ट की ज़रूरत पड़ती है, जैसे अल्ट्रासाउंड या सीटी या यूरिन की साइटोलॉजी, उसमें ढूंढते हैं कि कोई कैंसर सेल है या नहीं। तो जैसे हमने बताया, patient टायर्ड होगा, वजन कम होगा, बैक पेन हो सकता है, किडनी में रुकावट हो सकती है, किडनी में नली डालनी पड़ सकती है, नहीं तो किडनी फेल हो सकती है। Patient में bladder हैबिट जो है, बार बार पेशाब जाना, पेशाब में जलन होना, रुक रुक के पेशाब आना, पेशाब में खून आना, ये कॉमन सिम्टम्स हो सकते हैं। पेशाब में जलन होना, पेशाब में खून आना, ये सारे कॉमन सिम्टम्स हैं। ठीक है, ये भी सिम्टम्स को फिर से मैं आपके इंफॉर्मेशन के लिए, एम्फेसिस के लिए दोबारा मैं सिम्टम्स बता रहा हूँ। पेशाब में रेड कलर का पेशाब आना, पेशाब की जो हैबिट है चेंज होना हो जाना, बैकएक होना, भूख लगना कम हो जाना, वजन होना कम हो जाना, क्रिएटिनिन बढ़ जाना या किडनी की नली ब्लॉक हो जाना, ये कुछ सिम्टम्स हो सकते हैं। और bladder cancer, अब आते हैं, ये हो गया क्या bladder cancer कॉज कर सकता है या bladder cancer के सिम्टम्स क्या होते हैं। अब किस स्टेज का bladder cancer है, कैंसर है तो उसकी स्टेज क्या है। ये अर्ली स्टेज का अलग ट्रीटमेंट होता है, एडवांस स्टेज का अलग ट्रीटमेंट होता है, फैली हुई कैंसर का अलग ट्रीटमेंट होता है। और bladder cancer का फैला हुआ कैंसर में कोई भी मेडिसिन बहुत ही सक्सेसफुल नहीं है, इसलिए bladder cancer, early bladder cancer में यदि डिटेक्ट हो जाता है तो रेगुलर फॉलोअप करने से ज़िंदगी बहुत लंबी होती है। तो यदि ये bladder cancer स्टेज वन है, ये स्टेज टू है, स्टेज फोर है, स्टेज थ्री है, आप ये देखेंगे कि इतना बहुत सुपरफिशियल है। bladder में बहुत सारे लेयर होते हैं, एक म्यूकोजा लेयर होता है, एक मसल लेयर होता है, एक सिरोजा लेयर होता है। तो जब bladder cancer केवल म्यूकोजल लेयर में होता है, केवल म्यूकोजा, आप ध्यान से देखेंगे इस पिक्चर को तो ये मसल में गई नहीं है ये bladder cancer. तो ये bladder cancer को यहाँ से हम काट के निकाल सकते हैं, ठीक है। और हर तीन महीने पे इसको जांच फॉलो अप करते हैं, दूरबीन से टेस्ट करते हैं। लेकिन मसल में जब चली गई है, मसल के बाहर निकल गई है, तो ये bladder cancer का ट्रीटमेंट जो होता है वो bladder निकालना होता है, जिसे रेडिकल सिस्टेक्टोमी कहते हैं। ये देखिए, ये पिक्चर में देखिए, ये bladder का कैंसर है, ये bladder का कैंसर है जो अर्ली है, बहुत डीप नहीं गई है, ये गांठ बहुत डीप नहीं गई है, मसल के अंदर बहुत नहीं गई है, म्यूकोजा के अंदर ही है।
जब bladder cancer मसल में जाती है, मसल के अंदर चली गई या bladder से बाहर निकल गई, तो आप इंडोस्कोपिक इसको ट्रीट नहीं कर सकते। यदि छोटा सा है, बहुत छोटा, तो कर सकते हैं, लेकिन जब ये bladder cancer बड़ा हो गया या प्रोस्टेट के अंदर फैल गई तो इंडोस्कोपिक ट्रीटमेंट से ये ठीक नहीं होगा। बायोप्सी करके हम डायग्नोसिस कंफर्म कर सकते हैं, जिससे कि हम ट्रीटमेंट प्लान कर सकें। लेकिन ये अर्ली केस में है कि इंडोस्कोपी दूरबीन विधि द्वारा हम काट के निकाल के उसकी बायोप्सी कर लें, ये पता कर लें कि इसकी ये इसकी ग्रेड क्या है, हाई ग्रेड है या लो ग्रेड है, सुपरफिशियल है या इसकी जड़ डीप तक गई है। सुपरफिशियल होता है म्यूकोजा तक होता है, डीप जो होता है वो मसल में चला जाती है। bladder एक थैला है जिसमें मसल का लेयर भी होता है, म्यूकोजा का भी लेयर होता है। ये देखिए, ये bladder ट्यूमर है, अंदर नहीं गई है, डीप नहीं गई है। दूरबीन के द्वारा दूरबीन अंदर जाती है, इसको काट काट के बाहर निकाल लेती है। ये bladder cancer है, यहाँ देख सकते हैं, काटने के बाद ये फ्लैट होगी क्योंकि ये मसल के अंदर नहीं गई है। और फिर इसको bladder के थैले में यदि मसल के अंदर डीप नहीं गई है कैंसर, सुपरफिशियल bladder cancer है, तो दोबारा ना हो इसके लिए पेशाब के थैली में दवा हम डाल सकते हैं। ये दवा दो तरह का होता है, एक bladder के अंदर कीमोथेरेपी होता है या बीसीजी थेरेपी होता है, जिसको वीकली डालना पड़ता है। तो जैसे सुपरफिशियल bladder cancer है, सुपरफिशियल bladder cancer आपने दूरबीन से काट दिया, निकाल दिया, लेकिन उसमें सत्तर परसेंट चांस होता है कि ये दोबारा आ जाए। जैसे कि आपने खेत में गेहूं का बीज डाल दिया, कुछ पौधे आज निकले, कुछ कल निकले, कुछ परसों निकले, कुछ पाँच दिन के बाद निकले। वैसे ही bladder cancer होता है जिसमें आपने यदि अर्ली है, सुपरफिशियल भी है, बहुत डीप bladder cancer नहीं गई है, दूरबीन से काटने के बाद भी ये दोबारा होने का चांस रहता है। और जैसे जैसे bladder cancer के ग्रेड बढ़ते जाते हैं वैसे वैसे bladder cancer दोबारा आने का चांस ज़्यादा होता है। तो ये दूरबीन के द्वारा हम उसको फॉलो अप करते हैं। जैसे हमने आज ऑपरेशन कर दिया, दूरबीन की सर्जरी कर दी, क्योंकि bladder cancer सुपरफिशियल था, अर्ली था, इसलिए bladder को निकालने की ज़रूरत नहीं है। हर तीन महीने पे दूरबीन से देखते हैं पेशाब के थैले के अंदर कि सब ठीक तो है, नहीं है तो फिर से निकाल दो।
अल्ट्रासाउंड से भी देखते हैं, देखिए इसमें ये छोटा सा ग्रोथ दिख रहा है bladder के अंदर, तो फिर ये डीप नहीं गई है, देखिएगा मसल के अंदर नहीं गई है, फिर इसको दूरबीन से इसको काट के निकाल सकते हैं और bladder यूरिन का टेस्ट करके देख सकते हैं कोई कैंसर सेल तो नहीं है। ये हो गई सुपरफिशियल bladder cancer का ट्रीटमेंट और फॉलोअप। जैसे देखिए ये bladder cancer है, यहाँ ये सुपरफिशियल है तो यहाँ से काट दिया, इलाज हो गई। अब ये मसल के अंदर चली गई, आप मसल को काटेंगे तो bladder फट जाएगा, कैंसर बाहर निकल जाएगी। ऐसे के एडवांस केस में bladder को पूरी तरह निकालनी पड़ती है। bladder को किडनी की नली के साथ, प्रोस्टेट के साथ, पेशाब की नली के साथ इस तरह निकालनी पड़ती है पूरी तरह। जब ये मसल के अंदर चली गई है तो bladder cancer जब मसल के अंदर चली गई है, जिसको एडवांस bladder cancer कहते हैं, टी टू स्टेज टू के बाद एडवांस bladder cancer कहते हैं। इसमें bladder को निकालना पड़ता है, जो कि बेस्ट ट्रीटमेंट माना जाता है, उसको रेडिकल सिस्टेक्टोमी कहते हैं। लेकिन ये किडनी की नली है, आपने bladder निकाल दिया, bladder निकाल दिया तो पेशाब जाएगी कहाँ, कैसे पेशाब आएगी बाहर, तो मैं बताऊंगा आगे। देखिए ये bladder है, ये किडनी की नली इसमें जुड़ी हुई है, ये अर्ली कैंसर है, ये कैंसर मसल में नहीं गई है, तो इस कैंसर को तो दूरबीन द्वारा इलाज हो सकती है, जिसको नॉन इन्वेजिव कार्सिनोमा कहते हैं या सुपरफिशियल bladder cancer कहते हैं या अर्ली bladder cancer कहते हैं। इसमें इसको यहाँ से काट दिया, यहाँ से काट दिया दूरबीन के द्वारा और फॉलो अप करते रहे हर तीन महीने पे, क्योंकि दोबारा होने का चांस रहता है, आज यहाँ है कल यहाँ हो जाएगा, इसलिए देखते रहते हैं कि जैसे सिर उठाए वैसे काट दीजिए, ठीक है। तो जब इन्वेजिव bladder cancer है, जब मसल के अंदर bladder cancer चली गई है, जिसे इन्वेजिव bladder cancer कहते हैं, एक हमने डिस्कस किया सुपरफिशियल bladder cancer, अब आते हैं इन्वेजिव bladder cancer, मतलब bladder cancer जो है वो मसल में चला गया है, तो फिर हमें बहुत सारे टेस्ट कराने पड़ते हैं। एक बायोप्सी लेनी पड़ती है, सीटी या एमआरआई करा के पेट स्कैन कराने की भी ज़रूरत पड़ती है और किडनी फंक्शन भी देखना होता है। उसके बाद हम रेडिकल सिस्टोप्रोस्टेक्टोमी कहते हैं, bladder को प्रोस्टेट के साथ और किडनी के नली के निचले हिस्से के साथ निकाल देते हैं दूर से, कि कैंसर जो है अधिक से अधिक कैंसर निकल जाए, कोई कैंसर बचे नहीं। इसके साथ साथ लिम्फ नोड भी निकालना पड़ता है। इसे रेडिकल सिस्टोक्टोमी, सिस्टोप्रोस्टेक्टोमी कहते हैं, मतलब पेशाब का थैला प्रोस्टेट ग्लैंड के साथ निकाल देते हैं। इसे रेडिकल सर्जरी कहते हैं, जो कि इन्वेजिव bladder cancer, जिसमें मसल के अंदर bladder cancer घुस गया है या bladder cancer डीप तक चली गई है। ये देखिए, ये bladder है, पीछे रेक्टम है, टट्टी का रास्ता ये पीछे है। ये bladder cancer को प्रोस्टेट के साथ, सेमिनल वेसिकल के साथ इस तरह सारे ब्लड वेसल्स, खून की नली को टाई करते हुए प्रोस्टेट bladder cancer नीचे वाली किडनी की नली के साथ निकाल देते हैं। इसे रेडिकल सिस्टेक सिस्टेक्टोमी कहते हैं या सिस्टोप्रोस्टेक्टोमी कहते हैं। तो ये एक मेजर सर्जरी है। ये देखिए, ये bladder है, पीछे रेक्टम है, टट्टी का रास्ता है, ये प्रोस्टेट ग्लैंड है, ये पेशाब की नली है। तो ये टट्टी का रास्ता है, ये देख रहे हैं, ये ये bladder है, ये प्रोस्टेट है, किडनी की नली यहाँ जुड़ रही है। तो इसको यहाँ से सारे खून की नली को काटते हुए bladder प्रोस्टेट के साथ हम निकाल देते हैं। इसे रेडिकल सिस्टोप्रोस्टेक्टोमी कहते हैं। ये देखिए, ये फीमेल का है, bladder है, इसमें यूटेरस होती है, जिसे बच्चादानी कहते हैं या वोम कहते हैं, यूटेरस कहते हैं। इसमें फीमेल में यूटेरस को भी साथ साथ निकालना पड़ता है। जब bladder का कैंसर फीमेल में एडवांस है तो यूटेरस को भी साथ साथ निकालना पड़ता है। ये मेल में bladder cancer को इस तरह निकालते हैं और प्रोस्टेट को निकालते हैं, रेडिकल सिस्टोप्रोस्टेक्टोमी कहते हैं, जो कि एडवांस bladder cancer का ट्रीटमेंट है। इसके साथ ये लिम्फ नोड होते हैं, खून की नली के चारों तरफ लिम्फ नोड होते हैं, क्योंकि ये कैंसर इस लिम्फ नोड में भी जा सकता है और बॉडी के किसी हिस्से के लिम्फ नोड में पहुंच जाता है। तो आसपास के सारे लिम्फ नोड को निकाल देते हैं साथ में bladder cancer के साथ है। जब आपने bladder को निकाल दिया तो फिर पेशाब आएगी कैसे? तो इंटेस्टाइन का एक हिस्सा को काट लिया जाता है और दोनों किडनी की नली को उसमें जोड़ दी जाती है। इंटेस्टाइन का ये हिस्सा है जो काट लिया और इंटेस्टाइन को जोड़ दिया और किडनी की दोनों नली इस आंत में जोड़ दी जाती है, इसे बाहर निकाल दी जाती है, पेट के बाहरी हिस्से में निकाल दी जाती है, जिस पे एक बैग लगी रहती है, यूरिन इसमें कलेक्ट होती है। इसको इनकंटिनेंट यूरिनरी डाइवर्सन कहते हैं।
यूजुअली जो एल्डरली होते हैं और या तो एडवांस कैंसर होते हैं तो ये प्रोसीड्योर बेस्ट प्रोसीड्योर है, सबसे ज़्यादा सक्सेस प्रोसीड्योर इसी प्रोसीड्योर का है। इसे इलियल कंड्यूट कहते हैं। वर्ल्ड में गोल्ड स्टैंडर्ड यही प्रोसीड्योर है। लेकिन यदि patient यंग है, बैग नहीं लगवाना चाहता है, तो दूसरी इंटेस्टाइन को जैसे ऐसे काट लिया, इसको वापस जोड़ दिया कि खाना टट्टी वगैरह इस तरह आके निकल जाए, और ये इंटेस्टाइन से न्यू bladder, नया bladder बना दिया। लेकिन ये bladder जो है नेचुरल भगवान का बनाया हुआ bladder जैसा नहीं होता है। कभी-कभी ये bladder खुद खाली नहीं होता है तो नली डाल के भी खाली करनी पड़ती है। तो ये इंटेस्टाइन के द्वारा, आंत के द्वारा बनाया गया bladder है। और दूसरा जो हमने बताया कि किडनी की नली जो है इंटेस्टाइन में जोड़ देते हैं और उसे बाहर निकाल देते हैं, उसमें इस तरह की बैग लगी हुई होती है। तो ये भी, ये ऑप्शन होती है जिसके द्वारा यूरिन इसमें इकट्ठी होती है, इसको खाली करना पड़ता है। तो ये था हमारा अर्ली bladder cancer और एडवांस bladder cancer का ट्रीटमेंट और कैसे इसे प्रिवेंट करें, क्या सिम्टम्स होते हैं। और साथ साथ मैं कहना चाहूँगा, यदि bladder cancer लिम्फ नोड में है तो कभी कीमोथेरेपी की भी ज़रूरत पड़ती है। यदि patient फिट नहीं है तो रेडियोथेरेपी एंड कीमोथेरेपी की भी ज़रूरत पड़ती है। तो ये था हमारा bladder cancer पे आप bladder cancer पे का डिटेल्स। तो मैं, मुझे विश्वास है कि आपको इसमें के बारे में समझ में आई होगी कि कैसे आप प्रिवेंट कर सकते हो bladder cancer को। मेरे नेक्स्ट इंफॉर्मेटिव वीडियो के लिए you can subscribe my page. Stay blessed, stay happy, take care of your health. Thank you.